आपकी इच्छा होती है कि बच्चों ने रोटी और सब्जी खानी चाहिए, लेकिन बच्चों की इच्छा होती है कुछ अलग खाने की, स्नैक्स खाने की। तो आपकी भी इच्छा पूरी कीजिए और बच्चों की भी इच्छा पूरी कीजिए। अलग तरीके के super tasty multi kitchen Pune special roti और सब्जी से बने ये कटलेट्स है, स्नैक्स बनाए हैं घर पर आसानी से। अगर आपके पास रोटी तैयार है या बची हुई रोटी है, उससे बस आलू मिक्स करके ये स्नैक्स तैयार कीजिए। बहुत ही बढ़िया टमाटो केचप के साथ आप इसे सर्व कर सकते हो। बच्चों को आप रोटी और सब्जी एक साथ इसी स्नैक्स में खिला सकते हैं। मैकडोनल्ड की तरह यह स्नैक्स तैयार हो जाता है। Multi Kitchen Pune में मैं स्मिता मागाड़े आप सबका स्वागत करती हूँ। रेसिपी के लिए सबसे पहले उबले हुए आलू लेंगे, लेकिन आलू को पूरी तरह ठंडा करना है, तभी जाके इसी स्नैक्स का रिजल्ट अच्छा आएगा। और ये कद्दूकस करने में भी हमें आसानी होगी। दो आलू को हम कद्दूकस कर लेंगे ग्रेटर की सहायता से, अच्छी तरह कद्दूकस करना है। और फिर इसे कद्दूकस करने के बाद आपके पास रोटी तैयार है या बची हुई रोटी है, इन रोटियों के हम टुकड़े बना लेंगे। यहाँ मैंने दो चपाती ली है, दो रोटी ली है। अगर आप तीन लेंगे तो भी कोई बात नहीं है, लेकिन ये खाने के लिए लगते हैं बिल्कुल बढ़िया, tasty, tempting, mouth watering, delicious ऐसे। आप ज़रूर ज़रूर ये रेसिपी ट्राई कीजिए ताकि ये बहुत अच्छी बनती है और बच्चे भी बड़े चाव से खाते हैं। और ये इसे ग्राइंड करने के बाद इसे दरदरा ऐसा हमने इसे ग्राइंड कर लिया है। इसी तरह से बिल्कुल दरदरा ग्राइंड करना है। अभी यही दरदरा ग्राइंड किया हुआ मिक्सचर हम मिला लेंगे इन आलूओं में, जो आलू हमने कद्दूकस कर लिए हैं इसी आलू के मिश्रण में मिला देंगे। और इसका टेस्ट बढ़े इसलिए इसमें मिला देंगे धनिया पाउडर दो टीस्पून। धनिया पाउडर के बाद चाट मसाला डाल देंगे इसमें एक टीस्पून। चाट मसाला के बाद रेड चिली पाउडर आधा टीस्पून यूज़ की है। रेड चिली पाउडर अगर आप तीखा चाहते हो तो ज़रूर मिक्स कीजिए, लेकिन बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आधा teaspoon red chilli powder perfect प्रमाण है। हल्दी पाउडर आधा टीस्पून। हल्दी पाउडर के बाद यहाँ मैंने सेंधा नमक का यूज़ किया है, एक टीस्पून सेंधा नमक बिल्कुल परफेक्ट प्रमाण है। बच्चे तो ऐसे लहसुन खाते नहीं है, लहसुन खिलाने का ये बहुत ही बढ़िया तरीका है। एक टेबलस्पून लहसुन चॉप किया हुआ, दो टेबलस्पून हरी वाली धनिया कट की हुई और इसी के बाद इसमें मिला लेंगे प्याज।
प्याज महीन कटा हुआ एक बड़ा वाला प्याज लेना है और उसे महीन ऐसा कट करके इसमें मिला लेंगे। बच्चे प्याज भी नहीं खाते हैं, अलग से निकाल देते हैं। ये हेल्दी ऑप्शन है बच्चों के लिए और इसे बिना पानी डाले हुए हमने मिक्स किया है। ये अपने आप आलू की वजह से इसमें मॉइस्चराइज़र आ जाता है और मिक्स हो जाता है। फिर लेंगे cornflakes, one fourth cup cornflour, दो टेबलस्पून कॉर्नफ्लेक्स को सबसे पहले हाथ से ही इसी तरह इसका चूरा बना लेंगे और चूरा बनाने के बाद आप इसे मिक्सी पर भी ग्राइंड कर सकते हैं कॉर्नफ्लेक्स को। और कॉर्नफ्लावर लिया है यहाँ थ्री टीस्पून पानी डाल देंगे और इसकी घोल तैयार कर लेंगे हम। जैसा जैसा पानी लगेगा उसी तरह घोल तैयार करना है इस तरह से। करीब करीब हमने दो से तीन टेबलस्पून पानी मिला लिया है और फिर लेंगे ये मिश्रण। इसके मनचाहा शेप आप तैयार कर सकते हैं। यहाँ मैंने इसे हार्ट का शेप दिया है। हाथ को हल्का सा पानी लगा लेना है और इसके आप राउंड शेप बना सकते हैं या इसे हार्ट का शेप भी दे सकते हैं। इस तरह से आप देख सकते हैं। हाथ पर ही ये हार्ट शेप आसानी से तैयार हो जाता है। आप अगर आपके पास मोल्ड है, इसे आप मोल्ड में भी शेप दे सकते हैं। तैयार है ये हार्ट शेप। हार्ट शेप बनाने के बाद इसे हम मिला लेंगे। इस घोल में जो घोल तैयार किया है, कॉर्नफ्लावर का स्लरी बना ली है हमने, इसमें डाल देंगे। अच्छी तरह से इसे कोट करना है ये स्लरी, ताकि जो कॉर्नफ्लेक्स का हमने चूरा तैयार किया है उसमें ये अच्छी तरह मिल जाए। इस स्नैक्स को जब हम इस चूरे में अच्छी तरह कोट कर लेंगे और फिर इसे फ्राई करेंगे तो ये बिल्कुल मैकडॉनल्ड्स में जैसे स्नैक्स मिलते हैं, कटलेट मिलते हैं, उसी तरह खाने के लिए लगते हैं और दिखते भी उसी तरह ही है। इसलिए ये बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार हो जाते हैं। आसान तरीका है, बस आलू लेने हैं, बची हुई रोटी लेनी है, प्याज, धनिया, घर के ही सामान से बिल्कुल मार्केट जैसा स्नैक्स आप घर पर बच्चों के लिए एकदम आसान तरीके से घर पर तैयार कर लीजिए। सभी शेप्स बनाकर तैयार है। तेल को मीडियम फ्लेम पर गरम कर लिया है और मीडियम फ्लेम पर ही रखना है। मीडियम फ्लेम पर इसे एक एक करके हम फ्राई करते जाएंगे ताकि ये कलर भी अच्छा आए और बिल्कुल ऐसे दिखे जैसे खरीद कर लाए हैं। बच्चे बड़े प्यार से इसे खाए, बच्चे तो बच्चे बड़े भी बड़े चाव से इसे खाएंगे। इतना बढ़िया टेस्टी स्नैक्स रोटी से, घर के बची हुई रोटी से और आलू से बनकर तैयार हो जाता है घर के ही सामान से। अभी इसे एक एक करके एक चार मिनट बाद हम इसे पलट लेंगे। चार मिनट एक साइड से फ्राई करना है, दूसरी साइड से भी चार मिनट मीडियम फ्लेम पर फ्राई करना है, तभी जाके जो कलर हमें चाहिए वो कलर इसमें आ जाता है। और इसे इसी तरह हम पलट लेंगे।
एक में करची, दूसरे हाथ में स्पून, इसी तरह से हमने पलट देना है और आप देख सकते हैं कितने बढ़िया स्नैक्स सिर्फ रोटी और आलू से बनकर तैयार हो जाते हैं। आप इसे बच्चों को टिफिन में दे सकते हैं और तो और घर पर बच्चे अगर खाने की जिद करें अलग कुछ तो आप ज़रूर ये बनाकर दे सकते हैं। Multi Kitchen Pune चैनल को जो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन कॉल को क्लिक कीजिए। और ये देखिए तैयार हुए हमारे सभी स्नैक्स फ्राई होके तैयार है, क्रिस्पी क्रंची और खाने के लिए अंदर से बिल्कुल मुलायम बनते हैं, बाहर से क्रिस्पी और क्रंची बनकर तैयार हो जाते हैं। अभी हम इसे निकाल लेंगे एक एक करके और पूरा एक्सेस ऑयल निकाल लेंगे। बनकर तैयार है मैकडॉनल्ड्स की तरह, मार्केट की तरह ये स्नैक्स की रेसिपी। आप देख सकते हैं कलर कितना बढ़िया आया है, बहुत ही बढ़िया कलर आता है। देखिए, देख सकते हैं आप कलर कितना सुंदर दिख रहा है। अभी हम इसे निकाल लेंगे सर्विंग प्लेट में। तैयार है Multi Kitchen Pune स्पेशल आसान रेसिपी घर के ही सामान से। ज़रूर ज़रूर आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट करना मत भूलिए, कमेंट ज़रूर लिखिए कि अगली रेसिपी आपको कौन सी चाहिए और इसके साथ शेयर भी कीजिए। खाते रहिए, खुश रहिए और ये रेसिपी ज़रूर ज़रूर ट्राई कीजिए ताकि आपके बच्चे हेल्दी बने रहे, आप भी हेल्दी बने रहे। और आप देख सकते हैं इसका शेप और ये अंदर से किस तरह से महीन खस्ता ऐसे बनकर तैयार हो जाते हैं। देखिए, लग रहा है कि ये रोटी से बना है, बिल्कुल नहीं, ऐसे लग रहा है कि ये मार्केट से खरीद कर लाया है, लेकिन मार्केट से भी बढ़िया बनकर घर में आसानी से तैयार हो जाता है। टमाटो केचप के साथ आप इसे सर्व कर सकते हैं। तो चलिए खाते रहिए, खुश रहिए।